अप्टेदार हरी सबजियां पालक और ब्रॉकली जैसी सबजियां फॉलिक एसिट से भरपूर होती हैं, जो आपके दिल को सेहत मंद और दिमाग को तेज बनाता है। पत्तेदार सबजियों में बहुत सारा पानी भी होता है, जिससे पानी की कमी नहीं होती और आपकी तवचा भी चमकती रहती है। ओ, क्या आप सुभा पेट साफ होने में तकलीफ का सामना करते हैं? इसके लिए डॉक्टर बाइनॉक्स की सलहा है कि आप सबको हाई फाइबर वाली सबजियां ज्यादा खानी चाहिएं, जैसे बीन्स और ब्रॉकली, क्योंकि हाई फाइबर वाली सबजियों की ये खासियत होती है कि ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में फूल जाती है, पानी सोखने के बाद जिससे आतों में हल्चल होती है और कब जिसे छुटकारा मिलता है, ओ, अब हलका महसूस हो रहा है, है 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 हमारे बारे में और अच्छी बातें बताओ, वरना वो हमें नहीं ओ, सौरी मिस्टर वेजी, मैं मुद्दे से भटक गया था, पर दोस्तों, आप ना भटकें, क्योंकि हरी सबजियां जैसे गोभी और हरी शिमला मिर्च में होता है, विटमिन सी, जो आपके इम्यून सिस्टम को ठीक रखता है, और शरीर को बीमारियों से बचाता है, हरी बात नहीं, खीरे के बाहरी हिस्से का इस्तिमाल करके उस गलती को मिटा दें, और हाँ, हरी सबजियां विटमिन ई और सी से भरपूर होती है, ये दोनों मिलकर आपकी स्किन को हेल्दी बनाती है, और सूरज की यूवी डेस से होने वाले नुकसान से बचाती है, नहीं नही मिस्टर सूरज, ये सुरक्षित है, ट्रिविया टाइम, क्या आप जानते हैं कि ब्रॉकली में मीट से ज्यादा प्रोटीन होता है, और पालक की खेती सबसे पहले परजिया में शुरू हुई थी, वो भी कई हजार साल पहले, तो दोस्तों, खाईए हरी भरी सबजियां, द झाल